केरल के इडुकी जिले के राजमाला में भुस्खलन से 13 लोगों की मोत हो गई है केरल के स्वास्थे मंत्री ने बताया कि गटना स्तल पर मोबाइल टीम और 14 एंबुलेंस को भेजा गया है अब तक 10 लोगों को बचा लिया गया आपको बता दे केरल के कई हिस्सों में पिछले तीन दिनों से भारी बारिश हो रही है प्रिशासन के मुताबिक इस हाथसी में 80 से जादा लोगों के फसे होने की आशंका है 20 से अधिक घर मलवे में भैगए मौसम विभाग ने 11 अगस्त तक इडुकी मलप पूरम और वायनाड में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है बता दे कि एक चश्मदीद ने बताया कि जब भूसकलन हुआ तब हमने बहुत तेज अवा सुनी उसके बाद सब कुछ खत्म हो गया लोग बचने के लिए भाग रहे थे लेकिन पानी और मलबा उन्हें बहा ले गया आपदा में बचे दीपन ने बताया कि भुसकलन के वक्त वह पिता मा और पत्नी के साथ घर में था सब कुछ मलवे में दब गया उन्हें आख में चोट लगी है मा की हालत नासुख है उन्हेंने बताया कि मेरे माता पिता और पत्नी का अभी तक पता नहीं चल सका प्रधान मंतिर नरेंदर मोदी ने हाथसे पर दुख जताते हुए कहा कि मेरी समवेदनाई प्रित परिवार के साथ है इंडियारेफ की टीम और प्रशासन जमीनिस्तर पर काम कर रहे है हाथसे में जान गवाने वालों के परिजन को स्पी एम रिलीफ फंड से दो लाख और जो घायल हुए है उन्हें पचास हजार उपे दिये जाएंगे उदर मुखे मंतरी पी विजियन ने घटना पर दुख जदाया है केरल के राजसो मंतरी के चंदर शेखन ने बताया कि वहाँ चार लेबर कैमपों में 80 से जादा लोग रहते थे यह साफ नहीं है कि भुसकलन के समय वहाँ कितने लोग मोजूद थे खराब मोसम की वज़े से फसे लोगों का एयर लिफ्ट तक नहीं हो पा रहा है वही मुंबई में मुसलाधार बारिश ने एक बार फिर से कहर ढाया है मुसलाधार बारिश और तेज हवाव ने मुंबई की रफ्तार रोक दे सडके पानी से लबालब भरी हुई है जिसने माया नगरी वालों को पूरी तरह से परिशान कर दिया बारा घंटे की बारिश से मुंबई के सभी इलाके जलमगन हो गए पेड़ गी गए रेल सेवा ठप हो गई हाईवे बंध हो गए सडके डूब गई और घरों में पानी खुस गया बारिश के कारण मुंबई वालों का जीना मुहाल हो गया दूसरे शब्दों में कहा जाए तो मुंबई वासियों की जिंदगी बेपटरी के चलने वाली रेल गाडी जैसी हो गई हालाकि मुंबई में आज भी बारिश की चतावनी दी गई है और ड्रेड अलर्ट चारी किया गया है भारते मोसम विभाग के नुसार दक्षिन मुंबई के कुलाबा मोसम स्टेशन ने महस 12 घंटे में साड़े आठ से रात साड़े आठ वजे तक 293.8 मिलिमीटर बारिश तरच की है दक्षिन मुंबई के लोगों ने 46 साल बाद अगस्त के महीने में ऐसी बारिश देखी है साल 1974 के बाद अगस्त महीने में 24 घंटे में यह सब तक की सबसे भीशन बारिश है ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वारी स्ब्सक्राइब करें